Good morning children. I hope आप सबको औ की मात्रा वाले शब्द समझ में आए हैं। सो, एक बार हम रिवीजन करेंगे। अब तक हमने कौन से वर्ड्स किए? मैम के पीछे रिपीट कीजिए। कौवा, पौधा, लौकी, खिलौना, तौलिया, बिछौना। और आज हम कुछ नए वर्ड सीखेंगे जो है हथौड़ा, चौकी और फौजी। पहला शब्द है फौजी। फौजी। फौजी कौन होते हैं? सोल्जर, जो हमारे कंट्री को एनिमी से प्रोटेक्ट करते हैं। जब भी हमारे देश पर अटैक्स होते हैं, so soldiers save us from the attacks, they protect our country. So soldier को कहते हैं फौजी। दूसरा शब्द है चौकी। चौकी का मतलब होता है, आपने आपके पूजा घरों में देखा होगा, एक लकड़ी का स्टूल होता है जिस पर हम भगवान की मूर्ति को रखते हैं, उसे कहते हैं चौकी। तीसरा शब्द है हथौड़ा। हथौड़ा। हथौड़ा क्या होता है? हैमर। हथौड़े से क्या करते हैं? अगर आपके घर में कोई फ़ोटो फ्रेम लगानी है या कैलेंडर लगाना है दीवार पर, तो आपको कील लगाना होता है दीवार पर, और वो कील किसके हेल्प से करते हैं? हथौड़े की मदद से वो कील को दीवार पर लगाते हैं। हथौड़ा। हथौड़ा। तो हम क्ले से हमारे वर्ड्स को प्रैक्टिस करेंगे। आप भी घर में क्ले से प्रैक्टिस कर सकते हो। फ पर लगी बड़े औ की मात्रा फ बन गया फ और छोटा डॉट। ज पर लगी बड़ी ई की मात्रा ज बन गया जी। फौजी। फौजी। च पर लगी बड़े औ की मात्रा च बन गया चौ। क पर लगी बड़ी ई की मात्रा क बन गया की। चौकी। चौकी। ह तौ डा हथौड़ा। ह थौ डा हथौड़ा और ड के नीचे डॉट। फौजी, चौकी, हथौड़ा। तो समझ में आया बच्चों आपको? अब इन्हीं शब्दों को हम हमारी हिंदी नोटबुक में भी लिखेंगे। So get ready with your notebook and pencil and आज की डेट लिखेंगे। What is today's date? Three dot two dot two one twenty one and today's day is Wednesday. W E D N E S D A Y, Wednesday and class work. तो पहला वर्ड है हमारा फौजी। फौजी। फौजी किसे कहते हैं? सोल्जर को। तो फौजी का पिक्चर हम ट्राई करेंगे। Let's see. एक यू बना दीजिए, and ears, eyes and nose and ऐसे मुस्टैच दिखा दीजिए। एंड फौजी के पास एक ग्रीन कलर का हैट होता है। एंड फौजी का most important thing is the uniform. तो हम फौजी ऐसे बना देंगे। और हम फौजी को कौन सा कलर करेंगे? उनकी यूनिफॉर्म होती है ग्रीन कलर की। ओके, सो फौजी, फौजी। नेक्स्ट है चौकी। चौकी क्या होता है? जो भगवान के पूजा घर में यूज़ करते हैं फौज। तो चौकी कैसे बनाएंगे हम? चौकी स्क्वायर शेप में भी होती है और रेक्टेंगल में भी होती है। सो रेक्टेंगल के लिए पहले हम टू स्लीपिंग लाइन बना देंगे एंड इसे ज्वाइन कर देंगे विथ टू स्टैंडिंग लाइन और यहाँ इसके लेग्स दिखा देंगे। और इस पे आप कुछ भी डिज़ाइन दिखा सकते हो। हम इस पर बना देंगे स्वस्तिक बना देंगे। ये हो गया चौकी। अब हथौड़ा। हथौड़ा, हथौड़ा क्या होता है? हैमर। हैमर के लिए हम टू स्लैंटिंग लाइन बना देंगे, यहाँ से ज्वाइन कर देंगे और यहाँ से भी ऐसे ज्वाइन कर देंगे। अब इसके अंदर हम एक ओवल शेप बना देंगे और यहाँ हम दिखाएंगे वन एक नुकीला सा एंड और यहाँ हम ऐसे दिखा देंगे। ये बन गया हमारा हथौड़ा। हथौड़ा। और फौजी की यूनिफॉर्म को हम स्लाइटली ग्रीन कलर से दिखा देंगे and the hat also with green colour. ये बन गया फौजी। फौजी। और चौकी को हम ब्राउन कलर कर देंगे। और हथौड़े को भी ब्राउन कलर।
You can try to draw the pictures, आप ट्राई कर सकते हो, अगर नहीं आता है तो no problem. Okay, now we'll start writing. पहला वर्ड है फौजी। कैसे लिखेंगे? वन लाइन छोड़कर फ और फ के नीचे आ जाएगा डॉट, देन बड़े औ की मात्रा, one standing line and two slanting line and a curve. Then ज, ज पर बड़ी ई की मात्रा जी, फौजी, फौजी। नेक्स्ट है च, च पर लगी बड़े औ की मात्रा च बन गया चौ। क, क पर लगी बड़ी ई की मात्रा क बन गया की, चौकी। तीसरा शब्द है ह, थ पर लगी बड़े औ की मात्रा थ बन गया थौ। ड पर लगी आ की मात्रा और ड के नीचे आएगा डॉट और थ पर पूरी लाइन लगाओगे नो, ह तक आकर स्टॉप करोगे और यहाँ से another sleeping line. One more time. फ, फ पर लगी बड़े औ की मात्रा फ बन गया फ और एक डॉट। ज पर लगी बड़ी ई की मात्रा ज बन गया जी, फौजी। च, च पर लगी बड़े औ की मात्रा च बन गया चौ। क पर लगी बड़ी ई की मात्रा क बन गया की, चौकी। ह, थ, ड, हथौड़ा, ड के नीचे डॉट। ह पर फुल लाइन, थ पर नहीं आएगी। समझ में आया बच्चों? ऐसे ही आपको कंप्लीट करना है एंड नीटली लिखना है एंड बोल बोल कर लिखना है। Stay home, stay safe children.